तो चलिए बच्चों, cbse sample paper चल रहा था हम लोगों का और आज है क्वेश्चन नंबर 33 का alternative क्वेश्चन, ठीक है। तो ये चॉइस वाला क्वेश्चन है, alternative क्वेश्चन है 33 का चॉइस वाला, ठीक है। तो देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन के अंदर, ध्यान से पढ़ेंगे। लिखा है debt to capital employed ratio is 0.3:1, यानी आपको दे रखा है debt to capital employed ratio. तो देखो बच्चों, debt to capital employed ratio का फॉर्मूला क्या होता है? डेट टू कैपिटल एम्प्लॉयड का एम्प्लॉयड का फॉर्मूला देखेंगे पहले अपन। फॉर्मूला होता है net current liabilities upon capital employed, ठीक है। और वो दे रखा है आपको 0.3:1, ठीक है जी। फिर लिखा हुआ है state whether the following transaction will improve, यानी आपको क्या बताना है कि ये सारे ट्रांजैक्शन जो हम आपको नीचे दे रहे हैं first, second, third and fourth, ये सारे ट्रांजैक्शन आपके रेशो को इम्प्रूव करेंगे, डिक्लाइन यानी रिड्यूस करेंगे, यानी इन ट्रांजैक्शन की वजह से या फिर कोई चेंज नहीं आएगा, ये आपको बताना है। On the debt to capital employed ratio, also give reason for the same. तो पहला पॉइंट क्या दे रखा है आपको, इस तरीके के देखो क्वेश्चन करने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, किस तरीके का फॉर्मेट बनाना पड़ता है, ठीक है। और यहाँ लाइन खींचो, यहाँ पर भी लाइन खींचो, सीरियल नंबर यहाँ डालो, इंक्रीज, डिक्रीज या फिर नो चेंज यहाँ पर बताएँगे और रीज़न इसका यहाँ बताएँगे। तो देखिए क्या होता है, इस तरीके के क्वेश्चन को करने के लिए जो फॉर्मूला है नेट करंट लायबिलिटीज, फॉर्मूला क्या है, net, net current liabilities, net current liabilities divided by capital employed.
अब देखो कैपिटल एम्प्लॉयड ये कैसे बनता है, ये जो हम बनाते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड, ये बनता है share holders, share holders funds plus current liabilities, ये इसका फॉर्मूला होता है। आपको ये चीज़ बतानी है, देखो यहाँ पर रेशो जो दे रखा है zero point three two one दे रखा है, तो आप इंक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है उस चीज़ को समझने के लिए हम मनगढ़ंत फिगर ले लेंगे यहाँ इसी रेशो के अंदर। अगर आप यहाँ पर थ्री लाख लेते हो नेट करंट लाइबिलिटीज़ को, तो कैपिटल एम्प्लॉयड आप कितने ले लो, टेन लाख ले लो, अपनी मर्जी है, कोई सी भी फिगर आप ले सकते हो इसी रेशो के अंदर। अब हम इस रेशो के अंदर फिगर्स ले लेंगे और देखेंगे आगे <coughs> क्या लिखा हुआ है। लिखा है sale of equipment costing rupees ten thousand for rupees nine thousand. अगर आपने इक्विपमेंट बेची है फर्स्ट, अगर हमने इक्विपमेंट बेचा है, ठीक है, तो इक्विपमेंट बेचने पर क्या एंट्री करेंगे हम, कैश या फिर बैंक अकाउंट डेबिट। क्या लिखोगे, कैश या फिर बैंक अकाउंट डेबिट। टेन लाख की नाइन लाख में बेच दी, ये लिखा हुआ था ना, sale of equipment costing rupees ten lakh for nine lakh, तो वन लाख रुपीज़ का आपको नुकसान हो गया। कितने का नुकसान हो गया, वन लाख का। तो statement of P and L account debit, P and L से चार्ज करेंगे एक लाख का नुकसान टू इक्विपमेंट टेन लाख, ठीक है जी। चलिए अब देखना यह है कि क्या कैश आने से, क्या कैश आने से क्या हमारी नेट करंट लाइबिलिटीज में कोई चेंजेस आएँगे? आंसर है नहीं। क्या इक्विपमेंट के जाने से, क्योंकि इक्विपमेंट क्रेडिट हो रही है, क्या इक्विपमेंट के जाने से क्या नेट करंट लाइबिलिटीज में कोई चेंजेस आएगा? आंसर है नहीं। क्या कैश या बैंक आने से, तो अब जैसे देखो कि अपन देखें कि क्या इक्विपमेंट से क्या कैपिटल एम्प्लॉयड में या नेट करंट लाइबिलिटीज में कोई ना कोई चेंजेस आएँगे क्या? आंसर है नहीं। लेकिन चेंज आएगा, चेंज आएगा किसके अंदर? चेंज आएगा आपका स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल की वजह से चेंजेस आ जाएँगे। आपकी किस वजह से चेंजेस आ जाएँगे? स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल की वजह से। देखो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल किसका पार्ट है?
रिजर्व एंड सरप्लस का। किसका पार्ट है? रिजर्व एंड सरप्लस का। और रिजर्व और सरप्लस में अगर चेंजेस आते हैं तो शेयर होल्डर फंड में चेंजेस आ जाएंगे, क्योंकि शेयर होल्डर फंड में रिजर्व एंड सरप्लस लगता है। तो इसमें चेंजेस आ जाएंगे, इसमें चेंजेस आ जाएंगे तो इसका मतलब क्या हुआ, आपका डिनोमिनेटर बढ़ जाएगा, आपका डिनोमिनेटर बढ़ जाएगा। तो जब डिनोमिनेटर बढ़ जाता है, याद रखना बच्चों, अगर मान के चलो यही टू लाख से डिनोमिनेटर बढ़ गया, मान के चलो ये वन लाख से बढ़ गया, वन लाख हो रहा है ना स्टेटमेंट ऑफ सरप्लस, वन लाख से मान लो डिनोमिनेटर बढ़ जाता है तो ये इलेवन लाख हो जाएगा टेन की जगह। तो थ्री लाख अपॉन इलेवन लाख करके देखो कितना आ रहा है, करके देखते हैं। देखो three lakh divided by eleven lakh, ठीक है, ये कितना आ जाएगा, तो आपका डिक्रीज हो जाएगा। लेकिन देखो अब गौर से देखोगे तो यहाँ पर स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल लॉस है ही आपका लॉस। अगर प्रॉफिट होता तो रिजर्व एंड सरप्लस बढ़ता, लेकिन ये प्रॉफिट नहीं है, ये तो लॉस है। तो लॉस से क्या होगा, टेन लाख इलेवन लाख नहीं होंगे, टेन लाख क्या हो जाएंगे, नाइन लाख हो जाएंगे। तो अब आप करके देखो, अब आप करके देखो कि क्या हो रहा है यहाँ पर। Three lakh divided by nine lakh करके देखो, three lakh divided by nine lakh, क्योंकि लॉस है, है तो रिजर्व में सरप्लस में जाएगा, लेकिन लॉस है। तो पहले आपका जीरो पॉइंट थ्री था, अब क्या हो जाएगा zero point three three two one. तो यानी कहीं ना कहीं आपका रेशो जो है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो आप यहाँ लिखोगे इंक्रीज, और रीज़न क्या बताओगे, रीज़न भी बताना ज़रूरी है, capital employed will decrease with capital employed will decrease with no change in debt। ठीक है जी। इसके बाद देखिए अब, अब बात देखो यहाँ पर आती है नेक्स्ट पॉइंट की। अगर मैं बात करूँ पॉइंट नंबर टू की, तो देखिए पॉइंट नंबर टू क्या बात बोलता है। पॉइंट नंबर टू बोलता है purchase goods on credit for rupees one lakh. बहुत ध्यान से देखिएगा, परचेज गुड्स वन लाख का किया अपन ने क्रेडिट में, और क्रेडिट कितने टाइम पीरियड का है, फिफ्टीन मंथ्स का है।
अब ये बोल रहे हैं ऑपरेटिंग साइकिल आप अज्यूम करो 18 मंथ्स का। देखो कोई भी ट्रांजैक्शन अगर with in the operating cycle होता है फिर तो वो करंट लाइफ करंट कहलाता है अपना, ठीक है। अगर ये परचेज किया है आपने तो ऑब्वियस सी बात है आपके क्रेडिटर्स क्रिएट हुए हैं, लेकिन with in the operating cycle हुआ है तो ये नॉन करंट लाइबिलिटीज नहीं कहलाएगा, ये तो करंट लाइबिलिटीज कहलाएगा, ठीक है, क्योंकि 15 मंथ्स का क्रेडिट है जबकि ऑपरेटिंग साइकिल आपकी कितनी 18 मंथ्स की है, इसका मतलब ये करंट लाइबिलिटी है क्योंकि ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर है। तो कोई भी ट्रांजैक्शन अगर with in the operating cycle होता है तो वो करंट लाइबिलिटीज या करंट एसेट्स ही कहलाता है। तो यहाँ परचेज गुड्स ऑन क्रेडिट करने से क्या नॉन करंट लाइबिलिटीज में कोई फर्क आएगा? आंसर है नो। क्या परचेज अगर हम गुड्स कर रहे हैं क्रेडिट के अंदर तो क्या हमारा कैपिटल एम्प्लॉयड में कोई फर्क आएगा? देखो कैपिटल एम्प्लॉयड के अंदर तो क्या क्या आते हैं, share holders funds plus current liabilities, है ना। क्या इसमें कोई चेंज आएगा? तो जवाब है परचेज किया अपन ने गुड्स क्रेडिट में तो परचेज अकाउंट डेबिट यानी स्टॉक आ गया, और टू क्रेडिटर्स, टू क्रेडिटर्स, ठीक है। तो देखिए इसके अंदर कोई चेंज नहीं आएगा, ये नेट करंट लाइबिलिटीज है बेटा, ये मेरे से थोड़ी सी गलती हो गई, इसको आप करेक्ट कर लें, ये करंट लाइबिलिटी नहीं, share holder funds plus net current liabilities होता है, ठीक है। तो क्रेडिटर्स आपकी करंट लाइबिलिटीज हैं, तो क्या कैपिटल एम्प्लॉयड में चेंजेस आ रहे हैं? नहीं। क्या नेट करंट लाइबिलिटीज में कोई चेंजेस आ रहे हैं? नहीं। तो दोनों में कोई चेंज नहीं आ रहे, तो आप क्या बोलोगे, इसका आंसर क्या हो जाएगा सेकंड का? सेकंड का आंसर हो जाएगा नो चेंज, नो चेंज। क्यों? क्योंकि ना तो नेट करंट लाइबिलिटीज में चेंजेस आ रहे हैं ना कैपिटल एम्प्लॉयड में चेंजेस आ रहा है। तो लिखो आप no change in capital employed, no change in capital employed, ठीक है, एंड डेट, ना तो डेट में कोई चेंजेस है ना कैपिटल एम्प्लॉयड में कोई चेंजेस है, ठीक है जी। तो पहले का भी हो गया और दूसरे का भी हो गया, ठीक है जी। चलिए अब आती है पॉइंट नंबर तीसरा, अब आता है पॉइंट नंबर तीसरा, ठीक है जी। तो देखते हैं, अब देखते हैं, देखिए आगे का पॉइंट देखते हैं, आगे क्या बात बोलते हैं हमको।
नेक्स्ट थर्ड नंबर का पॉइंट। अब आप देखो थर्ड नंबर का पॉइंट क्या बोल रहा है, conversion of debenture into equity share. बहुत ध्यान से देखिएगा, conversion of debenture into equity share. तो देखिए जब डिबेंचर इक्विटी शेयर में कन्वर्ट होगा, जब कन्वर्ट होते हैं ना डिबेंचर्स, तो it's also a kind of, it is also a kind of redemption, है ना। तो डिबेंचर इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो ऐसी स्थिति के अंदर इक्विटी शेयर बढ़ जाएँगे तो क्या हमारे शेयर होल्डर फंड्स चेंज हो जाएँगे? हाँ हो जाएँगे, क्योंकि शेयर होल्डर फंड के अंदर इक्विटी शेयर कैपिटल आते हैं। तो 10 लाख से हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल कितना हो जाएगा? 12 लाख हो जाएगा। क्यों? अ, जो शेयर होल्डर फंड है हमारा वो 12 लाख हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि डिबेंचर जब इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो जाएँगे तो आपके कहीं ना कहीं शेयर होल्डर फंड में बढ़ोतरी हो जाएगी। शेयर होल्डर फंड में बढ़ोतरी हो जाएगी तो कैपिटल एम्प्लॉयड बढ़ जाएगा, नेट करंट लायबिलिटीज में कोई चेंजेस नहीं आएँगे। तो 3 लाख अपॉन 12 लाख करके देख लो, तो जब जब डिनोमिनेटर बढ़ जाएगा तब तब क्या होने वाला है, डिक्रीज, डिक्रीज होगा। तो यहाँ लिख दो थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा आपका, डिक्रीज। थर्ड पॉइंट हो जाएगा डिक्रीज। क्यों हो जाएगा? क्योंकि हमारे शेयर होल्डर फंड में चेंजेस आ जाएँगे। ठीक है जी, तो लिखें decrease capital, capital employed will increase, क्योंकि शेयर होल्डर फंड बढ़ जाएगा तो कैपिटल एम्प्लॉयड बढ़ जाएगा, with no change in debt, with no change in debt. ठीक है जी, चलिए अब लास्ट एंड द final हमारा आ रहा है इसमें क्या, tax refund of rupees 50,000 during the year. Tax refund, tax refund of 50,000। अब देखो टैक्स का रिफंड होगा तो कैश आपके पास आएगा, कैश बढ़ जाएगा, तो एक जगह तो कैश बढ़ जाएगा, दूसरी जगह आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा। ठीक है, अगर कैश बढ़ता है तो कोई चेंजेस नहीं आएँगे नेट करंट लायबिलिटी में, लेकिन अगर प्रॉफिट बढ़ गया तो शेयर होल्डर फंड्स में चेंजेस आ जाएँगे, और शेयर होल्डर फंड्स में चेंजेस आ जाएँगे तो कैपिटल एम्प्लॉयड में भी चेंजेस आ जाएँगे, यानी कैपिटल एम्प्लॉयड भी बढ़ जाएगा। और आप लोग तो बच्चों जानते हो इस बात को कि अगर कैपिटल एम्प्लॉयड बढ़ जाएगा तो डिनोमिनेटर बढ़ते ही रेशो डिक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, फोर्थ नंबर का पॉइंट क्या लिखने वाले हैं, डिक्रीज। चलिए लिख लो इसका डिक्रीज। ठीक है जी। अब आती है बात यहाँ पर, रीजन इसका सेम रहेगा, capital employed will increase with no change in debt. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबर 33 का चॉइस वाला क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो गया। उम्मीद करता हूँ सभी बच्चों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो चलिए बच्चों, cbse sample paper का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, ध्यान से पढ़ना है, क्या चीज़ लिखी हुई है, क्वेश्चन क्या चीज़ कहना चाहते हैं। लिखा हुआ है, read the following hypothetical text and answer the given question on the basis of the same. Ashna an alumnus of CBSE school initiated her startup SmartPay in 2015. SmartPay is a service platform that processes payment via UPI and POS and provide credit or loans to their client. During the year 2021-22, SmartPay used bonus share, underline it, SmartPay issued bonus share in the ratio five is to one by capitalizing reserves. ठीक बात है। The profits of SmartPay in the year 2021-22 after all appropriation was rupees seven lakh fifty thousand. आपको प्रॉफिट का अमाउंट दे रखा है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड का। This profit was arrived after taking into consideration the following items. आगे आपको आइटम्स दे रखे हैं, interim dividend paid during the year, depreciation on machinery, loss due to fire, insurance claim received for loss of machinery due to fire, ये वही है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो भी आपने पहले भी करके आए थे इसका क्वेश्चन, ठीक है। और interest on non current investments received, tax refund. अब देखिए बहुत सारे बच्चों को तो यही चीज़ समझ में नहीं आई होगी सर कि ये क्या लिखा हुआ है फाइव इज टू वन।
तो देखिए बच्चों, मैं कहना चाहता हूं कि हर पांच के बदले में एक बोनस शेयर दिया गया, हर पांच शेयर के बदले में एक बोनस शेयर दिया गया, ऐसा लिखा हुआ है। जिनके पांच पांच शेयर थे उनको एक बोनस शेयर दे दिया। इसके बाद आपको क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दे रखी है, ये सारी कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है और आपको निकालने को बोल रखा है क्या, नेट प्रॉफिट कैलकुलेट करना है, operating profit before changes in working capital, cash flow from investing activity, cash flow from financing activity and cash and cash equivalent, यानी मोर और लेस सारी चीजें आपसे पूछी हैं। ठीक है, सवाल बच्चों ये उठता है कि जब बच्चा इक्विटी शेयर कैपिटल को हैंडल करने जाएगा तो वो क्या देखेगा, 2021 में थे 10 लाख रुपए की इक्विटी शेयर कैपिटल और 2022 में कितने की हो गई, 12 लाख रुपए की। तो वो बोलेगा साहब हमने 2 लाख की इक्विटी शेयर्स इशू कर दिए हैं। ठीक है, और फाइनेंसिंग एक्टिविटी में प्लस में लिख कर आएगा। लेकिन ये जो 2 लाख की इक्विटी शेयर इशू किए हैं ये किस वजह से किए हैं, ये देखिए, हर पांच को अगर हम एक शेयर दे रहे हैं तो एक को हम कितने देंगे, वन अपॉइंट फाइव। और जिसके पास ऑलरेडी 10 लाख शेयर्स हैं, 10 लाख रुपीस के, उसको बोनस कितने रुपए के शेयर मिलने वाले हैं, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो 2 लाख आ जाएगा। तो समझे बच्चों, यहाँ इनफ्लो नहीं हुआ क्योंकि जब बोनस शेयर्स इशू होते हैं तो इनफ्लो कभी नहीं होता शेयर कैश का। तो जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि 10 लाख से 12 लाख इक्विटी शेयर होने पर, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि 10 लाख से 12 लाख होने पर मैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी में जाके इक्विटी शेयर को मैं प्लस में जाके 2 लाख रुपए लिख दूंगा, तो उनका आंसर गलत होने वाला है। क्योंकि ये जो 2 लाख शेयर बढ़े हैं वो किस वजह से बढ़े हैं, बोनस की वजह से। ये यहाँ पर इन्होंने पॉइंट दे दिया। ठीक है, मोर और लेस सारी बातें ही पूछ रहे हैं आपसे। तो कैसा फॉर्मेट है देख लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे, cash flow statement accounting standard 3, इसके अकॉर्डिंग बनाएंगे। और ये देखिए फॉर्मेट में फर्स्ट हम क्या निकालते हैं, cash flow from operating activities. ठीक है, cash flow from operating activity. और जब आप cash flow from operating activity first में निकाल दोगे, ठीक है, तो यहां पर आएगा क्या, operating profit before changes in in working capital. फिर उसके बाद हम क्या काम करते हैं, ऐड या लेस करते हैं। करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटीज़ के बढ़ने या घटने से जो फ़ायदे नुकसान होते हैं, करंट एसेट अगर बढ़ गई फ़ायदा हो गया, लेस कर देते हैं करंट लाइबिलिटीज़, और अगर घट गई फ़ायदा हो गया, लेस कर देते हैं। लेकिन करंट एसेट्स घट गई नुकसान हो गया, ऐड करते हैं, और करंट लाइबिलिटीज यदि बढ़ गई नुकसान हो गया, ऐड करते हैं। तो उसके बाद आपके पास जो आएगा वो क्या आता है, जो भी वैल्यू आपके पास आती है उस वैल्यू में हम क्या काम करते हैं, लेस करते हैं। जो भी वैल्यू हमारे पास आती है उस वैल्यू में हम क्या करते हैं, लेस करते हैं टैक्स पेड। तो जैसे ही आप टैक्स पेड लेस करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, cash flow from operating activity, cash flow from operating activity, जिसे हम ए नाम देते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या निकालने जाते हैं, C F I A, investing activity. तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में जो भी परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट्स होती हैं वो माइनस करते हैं, सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स को प्लस करते हैं। वो सब करने के बाद जब आपके पास क्या आ जाएगी यहाँ पर, B cash flow from investing activities, और फिर C cash flow from financing activity, यही निकालते हैं। तो ये आ जाएगा सी एफ एफ ए। उसके बाद हम क्या काम करते हैं, नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं। उसके बाद हम क्या काम करने वाले हैं, प्लस करते हैं ओपनिंग। पहले तो A plus B plus C करोगे, जो भी आपके पास आया है A plus B plus C, जो भी आया है हमारे पास ऑपरेटिंग एक्टिविटी से, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से, फाइनेंसिंग एक्टिविटी से, उसमें हम प्लस कर देंगे opening balance of cash and cash equivalent, opening balance of cash and cash equivalent.
ठीक है, फिर जो आएगा आपके पास वो क्या आ जाएगा, closing balance of cash and cash equivalent. तो देखो ये कैश फ्लो का क्वेश्चन करने के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ, हमें फॉर्मेट याद होना चाहिए। तो अब आपको देखो क्या निकालना है, सबसे पहले तो नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट निकालते हैं, net profit before tax NPBT. तो आपको क्वेश्चन के अंदर एनपीबीटी कितना दे रखा है, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। अब इसमें अपन को सारे एडजस्टमेंट करने हैं। चलिए क्या क्या चीज़ें जोड़नी है, लिखा है ना आफ्टर ऑल अप्रोप्रिएशंस, ये सारी अप्रोप्रिएशंस इसमें पहले से ही घट चुके हैं। तो हम देखो इंटरिम डिविडेंड है, अब इंटरिम डिविडेंड को हम दो जगह दिखाते हैं, एक तो एनपीबीटी में ऐड करके दिखाओगे आप, ठीक है, इंटरिम डिविडेंड ऐड करते हैं, और क्योंकि आपने इसको पेमेंट किया तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में पैसा जा रहा है तो लेस भी होगा, तो दोनों जगह दिखाएँगे। नाइन्टी थाउजेंड फाइनेंसिंग एक्टिविटी में पहुँच जाओ आप, इंटरिम डिविडेंड फाइनेंसिंग एक्टिविटी में लेस हो जाएगा नाइन्टी थाउजेंड, और इसी के साथ साथ आपका जो हमने अभी एनपीबीटी निकाला था उसमें इंटरिम डिविडेंड प्लस भी हो जाएगा। तो जिन बच्चों को फॉर्मेट याद है वो तो फटाफट कर लेंगे। इंटरिम डिविडेंड नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है जी। इसके बाद देखो आती है डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी। अब देखो मशीन से लिंकअप नीचे इंफॉर्मेशन दे रखी है क्या? हाँ, मशीन से लिंकअप देखो आपको ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस भी है और डेप्रिसिएशन भी दे रखा है। तो जब आपको डेप्रिसिएशन की इंफॉर्मेशन भी है, मशीन की ओपनिंग क्लोजिंग वैल्यू भी दे रखी है, तो बेटर है हमको इसका अकाउंट बना लेना चाहिए ताकि हमें पूरा समझ में आ जाए कि मशीन के बारे में कहना क्या चाहते हैं। तो चलिए यहाँ पर अपन मशीन का एक बार अकाउंट बना लेते हैं। तो ये आपका हो गया particular amount, particular and amount, ठीक है जी। तो ये हो गया आपका machinery account, particular amount, particular amount. तो सबसे पहले हमें ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस लिखना चाहिए। ये डेबिट साइड है, क्रेडिट साइड है। सभी बच्चे जानते हैं कि मशीन हमारी एसेट्स है, इसलिए इसका ओपनिंग बैलेंस डेबिट में आता है। तो देख लेते हैं कि ओपनिंग बैलेंस कितना है। तो ऊपर से ध्यान देके चलना है, कहीं बच्चे फर्स्ट बैलेंस को ही ओपनिंग बैलेंस मान लेते हैं तो वहीं गलती होती है। तो यहाँ पर 21 में आपके 2 लाख दे रखे हैं और क्लोजिंग है 3 लाख, तो 2 लाख ओपनिंग हो गया, क्लोजिंग हो गया 3 लाख।
टू लाख ओपनिंग है और क्लोजिंग है three lakh. To balance B D two lakh opening और by balance C D three lakh, three lakh आपका हो गया क्लोजिंग। अब देखना ये कि और भी कोई इन्फॉर्मेशन हमें दे रखी है, हाँ दे तो रखी है, एक तो डेप्रिसिएशन की दे रखी है, एक loss of machinery due to fire दे रखी है, है ना। तो इन दोनों इन्फॉर्मेशन को अपन को दिखाना चाहिए, फोर्टी थाउजेंड और ट्वेंटी थाउजेंड। तो फोर्टी थाउजेंड तो हो गया आपका डेप्रिसिएशन, तो बाय डेप्रिसिएशन फोर्टी थाउजेंड, और जो लॉस हो गया उसको आप बाय पीएनएल करके दिखाएँ ट्वेंटी थाउजेंड का, ठीक है। और कोई इन्फॉर्मेशन दे रखा है हमें? देखो हमने कोई एसेट खरीदी हो, मशीन कोई खरीदी हो, कहीं पे भी नहीं दे रखा कि हमने कोई मशीन खरीदी है। ये जरूर दे रखा है insurance claim received for the loss of machine due to fire, ये आपका एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम है तो इसका ट्रीटमेंट अलग से होगा। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, इसका बैलेंसिंग फिगर निकाल के देख लेते हैं कि हमने कितने की परचेज सेल किया है। तो क्रेडिट साइड का टोटल देखो साहब, देखने में ज़्यादा लग रहा है, फोर्टी थाउजेंड प्लस ट्वेंटी थाउजेंड और प्लस के थ्री लाख, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड हो गया, माइनस टू लाख करेंगे तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की हमने परचेज कर ली। तो टू बैंक बैलेंसिंग फिगर कितने की परचेज कर ली, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। अब जितने की आपने देखो परचेज कर ली, ये आपकी चली जाएगी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में, जितने की हमने परचेज किया है। तो चलिए जो परचेज करते हैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में अपन लेस करते हैं, तो सबसे पहले जाके लेस कर लेते हैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। तो ये है हमारी investing activity, purchase of machinery, ठीक है, purchase of machinery one lakh sixty thousand. तो ये माइनस में आएगा और जो माइनस में आते हैं उनको हम ब्रैकेट में दिखा देते हैं। फिर और क्या चीज़ें हैं, एक ये लॉस और डेप्रिसिएशन। देखो ये जो लॉस और डेप्रिसिएशन होते हैं ना, ये दोनों ही हम अपने एनपीबीटी में जोड़ते हैं, ठीक है। तो दोनों ही जाके हम जोड़ देंगे, डेप्रिसिएशन को भी जोड़ेंगे और पीएनएल को भी जोड़ेंगे अपन इसमें, ठीक है। तो जोड़ देते हैं अपन चल के, फोर्टी थाउजेंड का डेप्रिसिएशन है, ट्वेंटी थाउजेंड का लॉस है। तो ये देखिए ये आपका कहाँ चला गया ये, प्लस डेप्रिसिएशन 20,000, ठीक है, 20,000 का डेप्रिसिएशन हो गया। और आपका, मैंने उल्टा तो नहीं लिख दिया कहीं, 40,000 का डेप्रिसिएशन है, 20,000 का लॉस है, 40,000 का डेप्रिसिएशन, 20,000 का लॉस। वैसे हमको इसको कहाँ लिखना चाहिए, ये एनपीबीटी निकालने के बाद जो वैल्यू आती है ना उसमें लिखना चाहिए। वैसे यहाँ, यहाँ पर ये जो वैल्यू आएगी ना एनपीबीटी निकालने के बाद, यहाँ पर प्लस कर दो आप, प्लस डेप्रिसिएशन, ठीक है, 40,000 और plus loss on, loss on machine due to fire, loss of machine due to fire, loss of machine due to fire, ठीक है, कितने का आ जाएगा, 20,000। तो चलिए बच्चों, अब देखो, अब ये कर लिया अपन ने, यहाँ पर 20,000 लिख दिया। अब देखो, अब क्या चीज़ होती है यहाँ पर, ये सब चीज़ें लिखने के बाद आपने इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में भी लिख चुके हैं परचेज ऑफ मशीन, सारी चीज़ें आ गई। अब आती है बात एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम में। देखो मैंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम का बताया था कि हम इसको एनपीबीटी की कैलकुलेशन करते वक्त एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम को लेस कर देते हैं, क्योंकि आपका लॉस हो रहा है, क्योंकि मशीन पर हो रहा है और आपको क्लेम मिला है, ठीक है, मशीन पर हो रहा है और क्लेम मिला है आपको, तो इसलिए इसको इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में जाके ऐड कर देंगे, ठीक है। तो एनपीबीटी में तो अपन इसको क्या कर देते हैं, लेस, और यहाँ पर लिख देते हैं insurance, insurance received for loss on machine. तो कितना मिला है अपन को, ये इंश्योरेंस का पैसा 10,000 रुपीज़, मशीन का लॉस जो हो गया था उसका इंश्योरेंस का पैसा मिला है। और एनपीबीटी की जो आपने कैलकुलेशन की है वहाँ पर जाके इसको लेस कर देंगे, less extra ordinary item, extra ordinary item में इंश्योरेंस claim on machine, ठीक है, टेन थाउजेंड का लॉस लेस कर देंगे आप, ठीक है जी। तो यानी इसकी कैलकुलेशन भी हमने कर ली, ये भी हो गई, ये भी हो गई, ये भी हो गई। Interest on non current investment receive, तो interest on non current investment receive को हम जब profit before changes in working capital calculate करते हैं तो वहाँ से तो करते हैं लेस। इंटरेस्ट, पूरा नाम क्या है, interest on non current investment receive, interest on, क्योंकि वो नॉन ट्रेडिंग है ना इसलिए interest on non current investment receive, तो यहाँ से तो हम लग-, इसको लेस कर देते हैं, ठीक है, और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में जाके ऐड कर देंगे थर्टी थाउजेंड रुपीज़, और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में जाके ऐड कर देंगे interest on non current investment receive, तो ये हो जाएगा थर्टी थाउजेंड ऐड, ठीक है जी। अब ये चीज़ भी कर ली, टैक्स रिफंड। अब ये टैक्स रिफंड का सिस्टम अपन बाद में बताएंगे जब मैं आपको प्रोविज़न फॉर टैक्सेशन के बारे में बताऊंगा। तो अब आप और आगे आ जाएं, इक्विटी शेयर कैपिटल लिखेंगे नहीं। सिक्योरिटीज प्रीमियम फाइव लाख से थ्री लाख हो रहे हैं, इसको भी एक बार के लिए अपन छोड़ देते हैं। जनरल रिजर्व देखो अमाउंट बराबर है, तो इसका भी कुछ नहीं करना। अब देखिए यहाँ पर आ रही है बात कि इन्वेस्टमेंट इन मार्केटेबल सिक्योरिटी ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट होता है, और कैश इन हैंड तो होता ही कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है। तो दोनों मिला के अगर मैं बात करूं, इन दोनों को अगर मैं जोड़ दूं तो ये बन जाएगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, और इन दोनों को जोड़ दूं तो ये बन जाएंगे हमारे फोर लाख, ठीक है ना। तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में ओपनिंग बैलेंस में जाकर थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड जोड़ूंगा, ओपनिंग बैलेंस में जाकर थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड जोड़ूंगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। देखिए कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का ओपनिंग बैलेंस में जाके कितना जोड़ना है मैंने, थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, और जो मेरा आंसर आने वाला है वो कितना आने वाला है, फोर लाख, क्योंकि क्लोजिंग बैलेंस फोर लाख है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, मशीनरी का हिसाब किताब अपन कर ही चुके हैं।
Ten percent non current investment, three lakh से फोर लाख हो गई, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट आपने खरीद ली तो परचेज कर ली, तो यहाँ लिख दीजिए purchase of non current investments. तो देखिए अब, अब और आगे चलें तो purchase of non current investment one lakh है, तो लिख देते हैं purchase of non current investment one lakh. तो ये भी माइनस में चला जाएगा क्योंकि परचेज की है अपन ने, ठीक है। बैंक ओवरड्राफ्ट टू लाख से टू लाख फिफ्टी थाउजेंड चले जाएँगे, तो इसका मतलब ये भी हमारा फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, तो बैंक ओवरड्राफ्ट फिफ्टी थाउजेंड, तो हमने कहीं ना कहीं बैंक ओडी लिया है ना, तभी तो पहले टू लाख था फिर टू लाख फिफ्टी हो गया। अब देखिए गुडविल के बारे में देखिए क्या लिखा हुआ है। गुडविल का हम बनाएँगे अकाउंट, यहीं बना लो आप गुडविल का अकाउंट। देखो गुडविल का अकाउंट बना लेंगे वर्किंग नोट में। तो आपको क्या दे रखा है यहाँ पर गुडविल में, ओपनिंग बैलेंस दे रखा है एटी थाउजेंड, क्लोजिंग है थर्टी थाउजेंड, तो बैलेंस बीडी एटी थाउजेंड, क्लोजिंग है थर्टी थाउजेंड, ठीक है जी। नीचे आपको इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि गुडविल परचेज की गई है ट्वेंटी थाउजेंड की, तो आपने गुडविल परचेज कितने की कर ली, ट्वेंटी थाउजेंड की, तो टू कैश कितने की परचेज कर ली अपन ने, ट्वेंटी थाउजेंड की। अब देखना यह है कि यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर कितना आ रहा है, ठीक है। तो जो बैलेंसिंग फिगर आ रहा है एटी प्लस ट्वेंटी, तो ये वन लाख, वन लाख में से थर्टी थाउजेंड गए सेवेंटी थाउजेंड। तो ये जो क्रेडिट साइड में बैलेंसिंग फिगर आ रहा है ना, वो अमोर्टाइजेशन होता है गुडविल का, यानी गुडविल रिटर्न ऑफ, तो वो अमोर्टाइजेशन कहलाएगा आपका सेवेंटी थाउजेंड। तो जो गुडविल का अमोर्टाइजेशन होता है वो तो हम ऐड करते हैं, ये अमोर्टाइजेशन को आप यहाँ पर ऐड करोगे प्लस गुडविल कितना सेवेंटी थाउजेंड का, ठीक है। और आगे की बात करें तो गुडविल आपने देखो यहाँ पे परचेज भी किया ट्वेंटी थाउजेंड की, तो वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में चली जाएगी जो हमने परचेज की है, है ना। थोड़ा सा इसको ऊपर शिफ्ट कर देते हैं ताकि जगह बन जाए।
तो चलिए, तो अब गुडविल परचेज किया हमने, तो परचेज ऑफ गुडविल लिख देते हैं, परचेज ऑफ गुडविल। तो परचेज ऑफ गुडविल कितने की हो गई? परचेज ऑफ गुडविल है ट्वेंटी थाउजेंड की, ठीक है जी। तो गुडविल का ट्रीटमेंट भी हो गया। अब आती है बात प्रपोज डिविडेंड की। देखो बच्चों, प्रपोज डिविडेंड का जो ट्रीटमेंट है वो क्या बात बोलता है, आपको केवल प्रीवियस ईयर से मतलब है, करंट ईयर से कोई मतलब नहीं है। इसका ट्रीटमेंट क्या कहता है कि जो प्रीवियस ईयर का प्रपोज डिविडेंड है उसको आप ऐड भी करोगे एक बार अपने, अ, जो है अप्रोप्रिएशन में, एनपीबीटी में, और फाइनेंसिंग एक्टिविटी में जाके अपन इसको लेस भी करेंगे। तो ऐड कर दो आप एक बार तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड को, किसमें, एनपीबीटी में। तो one lakh sixty thousand add कर देते हैं, ये रहा। तो करें प्लस प्रपोज्ड डिविडेंड। तो ये है आपका प्रपोज डिविडेंड कितना था, देख लेते हैं कितना था प्रपोज डिविडेंड। ये था वन लाख सिक्सटी थाउजेंड का, तो हम one lakh sixty thousand rupees add कर देंगे, ठीक है जी। और फाइनेंसिंग एक्टिविटी में जाके अपन इसको लेस भी कर देंगे, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में जाके लेस भी कर देंगे। तो प्रपोज डिविडेंड तो ये हो जाएगा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। इसको थोड़ा ऊपर शिफ्ट कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है जी। अब देखिए, अब, अब हमारे पास आ रहा है एडजस्टमेंट प्रोविज़न फॉर टैक्स का। प्रोविज़न फॉर टैक्स बचा हुआ है, तो चलिए प्रोविज़न फॉर टैक्स के बारे में भी देख लेते हैं। तो अकाउंट बना लेते हैं वन प्रोविज़न फॉर टैक्सेशन का भी। लेकिन प्रोविज़न फॉर टैक्सेशन का अकाउंट बनाने की ज़रूरत इसलिए नहीं पड़ेगी क्योंकि इसका तो सिंपल ट्रीटमेंट है कि करंट ईयर का जो होता है वो अपन क्या करते हैं, करंट ईयर के प्रोविज़न फॉर टैक्सेशन को ऐड करते हैं और प्रीवियस ईयर को, अ, पे ऑफ करके लेस कर देते हैं, ठीक है। तो करंट ईयर का कितना है हमारा, एटी थाउजेंड है, तो एक काम करते हैं एटी थाउजेंड एड बैक कर देते हैं P, अ, एन पी बी टी में। तो एन पी बी टी में प्लस प्रोविज़न फॉर टैक्सेशन, एटी थाउजेंड। और नीचे आपको क्वेश्चन के अंदर देखो लिखा हुआ था टैक्स रिफंड के बारे में, तो देखो टैक्स रिफंड लिखा हुआ था, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ था एक जगह टैक्स रिफंड, ये रहा। तो जो टैक्स रिफंड होता है उसको हम क्या काम करते हैं, उस टैक्स रिफंड को भी आप लेस करके दिखा देंगे यहाँ पर, लेस टैक्स का रिफंड ट्वेंटी थाउजेंड का। और जो करंट ईयर का है उसको हम देखिए करंट ईयर का कितना है हमारा, अच्छा यहाँ एक गड़बड़ ये हो गई कि टैक्स पेड को करंट ईयर तो आपने एड बैक कर दिया ना, तो टैक्स पेड को अपन को क्या काम करना चाहिए, टैक्स पेड को आ, यहाँ पर देखिए ये जस्ट अ सेकेंड, ये तो करंट ईयर वाला तो प्रोविजन एड बैक हो जाता है जो अपन ने ऐड कर लिया और टैक्स रिफंड को लेस भी कर दिया। प्रीवियस ईयर का टैक्स पेड होता है, तो प्रीवियस ईयर वाला जो टैक्स पेड है वो अपन को लेस करके दिखाना चाहिए। तो चलिए टैक्स पेड यहाँ पर लिखते हैं, लेस करते हैं, तो आपका सिक्सटी थाउजेंड था, लेकिन ये सिक्सटी थाउजेंड में नेट ऑफ रिफंड लेस करते हैं अपन, नेट ऑफ रिफंड, तो लेस कितना करना चाहिए हमें, फोर्टी थाउजेंड, ठीक है, फोर्टी थाउजेंड लेस करना चाहिए। तो चलिए पहले देख लेते हैं एनपीबीटी हमारा कितना आया है, इसका नेट आंसर निकाल लेते हैं एनपीबीटी का, ठीक है। तो इसके अंदर आ गई बात हमारे, हमारे पास बात आ जाती है, ये रहा अमाउंट, जोड़ कर देख लेते हैं, ये seven lakh fifty thousand plus ninety thousand minus के टेन थाउजेंड प्लस के one lakh sixty thousand plus के एटी थाउजेंड और प्लस के ट्वेंटी थाउजेंड, तो यह आ जाएगा ten lakh ninety thousand, ten lakh ninety thousand. यहाँ पर लिख लीजिए, ये हो गया ten lakh ninety thousand N P B T. और अब इसमें जोड़ेंगे हम टेन लाख नाइन्टी थाउजेंड में प्लस के सेवेंटी थाउजेंड प्लस के फोर्टी थाउजेंड प्लस के ट्वेंटी थाउजेंड और माइनस के थर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो यह आ गया इलेवन लाख नाइन्टी थाउजेंड। क्या हमारे पास कोई करंट एसेट्स करंट लाइबिलिटीज भी थी? चेक कर लेते हैं, क्या कोई करंट एसेट्स करंट लाइबिलिटी थी? आंसर है नहीं। तो यही आपका क्या हो जाएगा, net profit before changes in working capital. अब ये कुछ थी नहीं, इनको छोड़ो, इलेवन लाख नाइन्टी थाउजेंड में से फोर्टी थाउजेंड गए, माइनस फोर्टी थाउजेंड, तो हमारे पास आ जाएगा इलेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर एक थोड़ा सा हमको ध्यान देने वाली बात यह है कि जो टैक्स रिफंड है ना, वो टैक्स रिफंड जो रिफंड ऑफ टैक्स हुआ है वो यहाँ पर लेस होगा। क्यों लेस होगा? क्योंकि नॉन कैश आइटम है ना, वो अपना नॉन ट्रेडिंग आइटम है ना, इसलिए उसको यहाँ पर लेस करेंगे। तो ये हो जाएगा ten lakh seventy thousand, ninety की जगह। तो फिर कैलकुलेशन करके दिखा देता हूँ आपको। तो ये आपका हो जाएगा seven lakh fifty, seven lakh fifty thousand plus ninety thousand minus ten thousand plus का वन लाख सिक्सटी थाउजेंड प्लस का एटी थाउजेंड और माइनस के ट्वेंटी थाउजेंड, तो टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गया ये, ठीक है, टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गया। देखिए बच्चों, बेसिकली क्या चीज़ है, आंसर हमारा बिल्कुल ठीक आ रहा है। ये जैसा कि हमने किया था पहले बिल्कुल वैसे ही होना है, ये इसमें कोई चेंजेस नहीं है, ठीक है। तो आंसर बिल्कुल ठीक है कि रिफंड ऑफ टैक्स माइनस ही होगा, तो नेट अमाउंट हमारा, अच्छा इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि देखिए सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड आपने लिख दिया, ठीक है। प्रोविज़न फॉर टैक्सेशन मैं आप टिक लगाता चला जाता हूँ, आप सभी बच्चे देख लीजिएगा। सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ गया हमारा, ठीक है ना। और इसके अंदर सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ गया और प्रोविज़न फॉर टैक्सेशन हमारा एटी थाउजेंड आ गया और इंटरिम डिविडेंड पेड हमारा नाइन्टी थाउजेंड आ गया। और फिर उसके बाद हमको loss on sale of assets वहाँ ना लिख के यहीं पे लिख देना चाहिए था, plus loss on sale of assets यहीं पे लिख देना चाहिए हमें, loss on sale of assets twenty thousand, ठीक है। तो loss on sale of assets भी आ गया twenty thousand, ten thousand rupees हमने इंश्योरेंस क्लेम के माइनस भी कर दिए टेन थाउजेंड, ठीक है जी। और फिर उसके बाद twenty thousand refund of tax हो गया और one lakh sixty thousand rupees हमने हमारा प्रपोज डिविडेंड हो गया। तो ये सब चीज़ों की कैलकुलेशन एक बार हम वापस से देख लेते हैं कितनी आ रही है। तो seven lakh fifty thousand plus ninety thousand plus के ट्वेंटी थाउजेंड माइनस के माइनस के टेन थाउजेंड और प्लस के वन लाख सिक्सटी थाउजेंड और प्लस के एट्टी थाउजेंड और माइनस के ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये आ रहा है हमारा टेन लाख सेवेंटी थाउजेंड और अब हमारा बिल्कुल करेक्ट है ये टेन लाख सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है जी। और अब आपको यही ten lakh seventy thousand rupees कहाँ पर दिखाने हैं, यहाँ पर ये हमें दिखाने हैं टेन लाख सेवेंटी थाउजेंड, ये आ जाएंगे यहाँ पर, ठीक है जी, ये आ जाएंगे यहाँ पर टेन लाख सेवेंटी थाउजेंड। और यहाँ पर जो लॉस ऑन, अ, मशीन दिखाया था ड्यू टू फायर, इसको यहाँ से हटा देंगे क्योंकि अपन उसको पहले वहाँ पर जोड़ चुके हैं, तो यहाँ अननेसरी फिर से जोड़ने की हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। फिर इसके बाद देखिए क्या चीज़ है, इसके बाद देखिए क्या चीज़ आती है यहाँ पर बात। अब, अब कैलकुलेशन करके देखें कितना आता है। ये हो गया ten lakh seventy plus seventy thousand plus के फोर्टी थाउजेंड प्लस के ट्वेंटी थाउजेंड और माइनस के थर्टी थाउजेंड, इलेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड। तो ये आ जाएगा इलेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड। तो चलिए बच्चों एक बार फिर से इसकी कैलकुलेशन करते हैं, सारी कैलकुलेशन गलत हो गई है, वापस करते हैं। Eleven lakh seventy thousand plus के सेवेंटी थाउजेंड प्लस के फोर्टी थाउजेंड माइनस के थर्टी थाउजेंड, तो ये आ जाएगा ओहो eleven lakh seventy thousand plus के,
सर टेन लाख सेवेंटी है।
वापस देखें बच्चों, ten lakh seventy thousand plus seventy thousand plus forty thousand और माइनस के थर्टी थाउजेंड, तो आ रहा है हमारा इलेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब आंसर बिल्कुल करेक्ट है और यही आंसर होगा इलेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो इलेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड भी हमारा आंसर आ चुका है। और अब बचा है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का। तो सबसे पहले तो आप इसको लिख दो यहाँ पर इलेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड और उसमें से हमारे क्या जाएंगे यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड ये टैक्स पेड भी जाएंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चों इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का भी निकाल के देख लेते हैं। तो पहले तो प्लस प्लस वाले प्लस कर लेते हैं, टेन थाउजेंड प्लस के थर्टी थाउजेंड माइनस के वन लाख माइनस के ट्वेंटी थाउजेंड और माइनस के वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। तो ये आ रहा है two lakh forty thousand minus का, इसका मतलब आपका cash flow from investing activity आउटफ्लो आ रहा है, आउटफ्लो यानी टू लाख फोर्टी थाउजेंड का माइनस में, ठीक है जी। और अब हम बात करते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी की, तो देखते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी कितना आ रहा है। फाइनेंसिंग एक्टिविटी में देखो, एक तो हमारा था यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड का बैंक ओवरड्राफ्ट, वो लिखा है हमने, और नाइन्टी थाउजेंड माइनस में वो भी लिखे हैं हमने, और one lakh sixty thousand propose dividend pay किया, ये भी माइनस में ही जाएगा, ये भी लिखा है हमने। तो आओ इसको भी करके देख लेते हैं। तो जो माइनस माइनस में उनको पहले प्लस कर लेते हैं, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड है प्लस नाइन्टी थाउजेंड है, ये माइनस में हो गए टू लाख फिफ्टी, और उसमें से फिफ्टी थाउजेंड अगर मैं हटा दूँ, एक सेकेंड, उसमें से फिफ्टी थाउजेंड हटा दूँ तो मेरे पास ये माइनस में आ रहा है टू लाख का आउटफ्लो। तो cash flow from financing activity two lakh rupees minus में आ जाएगा। तो cash flow from financing activity ये भी माइनस में आ जाएगा, ठीक है जी। देखिए बच्चों, इसके अंदर देखिए बैलेंस शीट नहीं है हमको, तो match A plus B plus C तो हो नहीं पाएगा। तो हमारा operating profit before changes in working capital भी आ गया, ठीक है, और cash flow from operating activity भी आ गया, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी भी आ गया, फाइनेंसिंग एक्टिविटी भी आ गया, और यहाँ पर हमने कैश एंड कैश इक्विवेलेंट भी निकाल लिया, ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस। सारे आंसर हमारे आ चुके हैं। तो इस तरीके से ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व होगा। हाँ, अगर क्वेश्चन के अंदर बैलेंस शीट फॉर्मेट दे रखा होता तो ये पूरा कैश फ्लो क्लोजिंग बैलेंस से मैच हो जाता, लेकिन यहाँ मैच नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि हमको यहाँ पर क्वेश्चन में बैलेंस शीट नहीं दे रखी है। इंडिविजुअल आंसर हमसे पूछे गए थे तो हमने सबके इंडिविजुअल आंसर निकाल लिए हैं। तो उम्मीद है सबको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो उम्मीद करता हूँ सभी को बच्चों को cbse का Accounts का सैंपल पेपर आज के दिन पूरा हुआ, जो सबको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। और अगर अब तक आपने मेरे पुराने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो सारे प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए, पूरा सैंपल पेपर मैंने इसको सॉल्व करवाया है। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड सर्कल के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो very very all the best to all of you for your upcoming exams. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।